एक अजीब और रहस्यमय गाँव में, जहाँ अंधेरे और अद्भुतता का राज था, वहाँ एक विचित्र चुड़ैल रहती थी। उसका नाम था वंशिका और उसकी आत्मा एक ही हाथ से सजीव होती थी। लोग कहते थे कि जो उसके हाथ में आ जाता, वह अब और कभी वापस नहीं लौटता। एक रात जब गाँव के लोग सोने की तैयारी में थे, वंशिका की चिल्लाहट सुनाई दी। लोग डरकर अपने अपने घरों में चले गए। जिस दिन वंशिका की आँखों में क्रोध और विनाश की आग थी, उसी रात एक युवक, विक्रम, गाँव के पास के जंगल में खो गया। उसकी मित्र, लता, उसे खोजने के लिए जंगल में चली गई। लता, विक्रम, कहाँ हो तुम? जंगल में घूमते समय विक्रम ने वंशिका के आँखों में एक चमक देखी। विक्रम, कौन हो तुम? वंशिका, मैं वंशिका हूँ और तुम मेरा अगला शिकार हो। विक्रम, कौन शिकार? मैं तुम्हें कुछ नहीं करूँगा। लता, विक्रम, चलो हमें घर वापस जाना चाहिए। वंशिका विक्रम के पास आती है और उसे अपने अंधेरे के गहराई में ले जाती है। विक्रम और लता की साहस और विश्वास की शक्ति से वंशिका की शक्तियों को हराने का प्रयास किया जाता है। विक्रम, मैं तुम्हारी शक्तियों का विरोध करता हूँ। अंत में विक्रम की साहस और लता के प्यार की शक्ति से वंशिका को परास्त किया जाता है। वे अपने गाँव में वापस लौटते हैं, लेकिन उनका सामना किया हुआ कुछ अनुभव उनके दिल में एक अद्वितीय अनुभव के रूप में बना रहता है।